राम राम एवरीबॉडी। probability पर, prayikta पर हम तीन लेक्चर देख चुके हैं। आज चौथा सेशन है हमारा और चौथे लेक्चर में हम बात करने वाले हैं कार्ड्स पर। आज हम आपको ताश खेलना सिखाएंगे और ताश में जीता कैसे जाए ये सिखाएंगे, क्योंकि probability का मतलब ही है, prayikta का मतलब ही है कि घटना के घटित होने का चांस क्या है। तो जहां चांस ज़्यादा लगे उस तरह से आप खेल सकते हैं। और एक्चुअली में ये जो probability टॉपिक है ना, ये है ही किसके, किस पर बेस्ड, जुए पर बेस्ड है ये। और जुए से ही इसका जो उत्पत्ति माना जाता है, इसकी ज़रूरत मानी जाती है, वहीं से मानी जाती है। तो हम कार्ड्स डिस्कस करने वाले हैं और कार्ड्स पर बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, अलग-अलग एग्जाम में पूछे जाते हैं। vyapam की हम बात करें, काफ़ी सारे क्वेश्चंस रिसेंट में ही पूछे गए हैं पिछले चार पाँच सालों में। इवन कोविड भी रहा है तब भी चार पाँच सालों में काफ़ी सारे क्वेश्चंस हो गए हैं जब कोविड में पेपर नहीं हुए हैं। अगर ओवरऑल देखेंगे बहुत सारे क्वेश्चंस हैं। तो कार्ड्स को स्टार्ट करने से पहले हम कार्ड्स को समझ लें। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनको कार्ड्स के बारे में ही इंफॉर्मेशन नहीं है, नॉलेज नहीं है। तो पहले हम कार्ड्स को समझेंगे, then फिर उसके बाद हम चलेंगे क्वेश्चंस की तरफ, probability के क्वेश्चंस। कार्ड्स को हम समझते हैं। सबसे पहले हम देखें नंबर ऑफ कार्ड्स कितने होते हैं। तो नंबर ऑफ कार्ड्स की अगर हम बात करें, टोटल कार्ड्स होते हैं 52। ये जो 52 कार्ड्स हैं इन्हें ब्रेक किया जाता है, इनको ब्रेक किया जाता है फिर से दो कलर के फॉर्म में। यहाँ दो कलर होते हैं, सिर्फ दो कलर। और कलर कौन कौन से होते हैं यहाँ पर? एक होगा रेड और ब्लैक, चूंकि बोर्ड है तो यहाँ पर हम ले लेंगे व्हाइट, तो यहाँ होगा एक ब्लैक, ब्लैक। और रेड को, रेड में अब ये 52 है तो 52 को फिर से ब्रेक किया जाता है कितना, 26 और 26 में, 26 और 26 में। यहां पर भी 26, 52 हो गए, बराबर ब्रेक किया। अब हम चलें, इन 26 को फिर से ब्रेक किया जाता है अब इनके टाइप के फॉर्म में। टाइप क्या होगा, ईंट और यहां हो जाएंगे 23 का हाफ 13, 26 का हाथ आधा 13, और फिर ईंट के बाद यहां हो जाएगा पान, ये भी रेड होता है, यहां भी 13, 13, 26 का आधा 13। फिर उसके बाद अगर हम ब्लैक में देखें तो ब्लैक को भी दो पार्ट में ब्रेक किया जाता है। वो दो पार्ट कौन-कौन से हैं ब्लैक में? एक तो रहता है हुकुम और दूसरा चिड़ी। इंग्लिश में क्या बोला जाता है अभी मिल जाएगा लिखा हुआ।
अब यहां पर भी 13 और 13 रहते हैं। ये 13 क्या होते हैं? ये 1 से 13 तक क्या रहते हैं? कुछ में नंबरिंग रहती है, कुछ में फेस रहता है, कुछ में नंबरिंग और फेस कुछ भी नहीं होता है। तो क्या कैसे होता है वो आपको बताएं। ये चार जो रेड हैं वो हार्ट, पान और डायमंड, ईंट लिख देते हैं यहां पर। ये डायमंड, डायमंड और यहां पर हार्ट और स्पेड और स्पेड्स और क्लब्स, ये क्लब्स और स्पेड्स। अब इनको और थोड़ा सा डिटेल में अगर देखना है, देखने में इस तरह से ये चारों रहेंगे, दो रेड और दो ब्लैक। थर्टीन थर्टीन कार्ड्स यहाँ पर सभी के पास रहते हैं। ये हो जाते हैं टोटल 52। अब ये 52 होंगे कैसे? सबसे पहला जो होता है बड़ा पत्ता, उसे कहा जाता है इक्का या इसे लिखा जाता है ए। यहाँ पर नंबरिंग नहीं है। नंबरिंग वाले कौन से हैं? 2 3 4 5 6 7 8 9 10। ये हार्ट लिया है हमने, 10 तक है। 2 से कहां तक? 10 तक। कितने टोटल? 9। फिर उसके बाद जैक, क्वीन और किंग, ये आप हटा दो, ये मेन जो पत्ते हैं उनमें शामिल नहीं किया जाता, रिप्लेस के लिए इसको रख लिया जाता है। तो जैक, क्वीन और किंग। एक्चुअली में ये जो गेम है ना, जैक गुलाम जो राजाओं का शासन होता था वहां पर देखने को मिलते थे गुलाम। तो हमारे यहाँ पर वैसा सिस्टम नहीं था, वेस्टर्न का ये गेम है, बोल सकते हैं हम, ब्रिटिशर्स का है, अंग्रेजों का ये गेम है। हाँ, आप लोगों को लग रहा होगा, लेकिन अंग्रेजों से ज़्यादा प्रचलित हमारे गांव में ज़्यादा है। गांव में बहुत अच्छे अच्छे खिलाड़ी इसके मिल जाएंगे। अगर इसको ओलंपिक में शामिल कर लिया जाए तो गांव वाले गोल्ड मेडल अलग से लेकर आया करेंगे, भारत के पास ही रहेंगे इसके सारे मेडल्स। इतना अच्छा गांव में लोग खेलते हैं। ये 13 पत्ते हुए। इन 13 पत्तों में जे, क्यू और के, गुलाम, बेगम और बादशाह, इन्हें कहा जाता है फेस Card, जो आगे भी आप लोगों को बताए गए हैं, उनके बारे में हम आगे डिस्कस करने वाले हैं। हर एक में, ये हमने किसका डिस्कस किया, हार्ट का डिस्कस किया है। हर एक में इसी तरह 1 से 13 तक ये पत्ते रहते हैं। ये सभी पत्ते आप लोग देख सकते हैं, 1 से 13 तक सभी के पत्ते आपको बताने की कोशिश की गई है। इस तरह से सभी के पत्ते 13-13 पत्ते और ये 52 पत्ते। आप स्क्रीन को पॉज करके देख सकते हैं, सभी में 13 पत्ते हैं।
अब इन पर अगर क्वेश्चन बनता है, जैसे vyapam ने एक क्वेश्चन पूछा है इन पर, इन्हीं पत्तों को लेकर पूछा है। अब इसको आप नंबर सिस्टम में डालें, probability में डालें, हमने इसको यहां पर डाल के डिस्कस कर लिया कि ताश अगर नहीं आता है तो पहले हम वो देख लें क्या होता है और फिर उस पर बेस्ड क्वेश्चन। यहां बोल रहा है दिलीप ने अच्छी तरह से फेंटे पत्तों के पैक से 19 पत्ते चुने। अब 19 पत्ते उसने चुने तो हम 19 पत्ते अलग निकाल लेते हैं। ये हमने निकाले 19 पत्ते। इन 19 पत्तों में वो क्या बोल रहा है, 10 लाल रेड, 10 लाल हो गए हैं और उसके बाद अब क्या बचे, ब्लैक, काले। तो ब्लैक कितने बचे हुए, 9। टोटल कितने हैं, 19 है। अब हमें पता है ब्लैक में कौन कौन से आएंगे, ब्लैक में आएंगे चिड़ी और हुकुम, जिसको मालवा निमाड़ में काला पान कहा जाता है, उसको हुकुम कहा जाता है। तो ब्लैक में आ जाएंगे चिड़ी और हुकुम, रेड में आ जाएंगे ईंट और पान, ईंट और पान। अब बात करते हैं यहां पर क्या बोल रहा है, यदि पान के पत्ते चिड़ी के पत्ते से क्या हो, दोगुने हो। यहां पर दोनों लिख लेते हैं हम, मेंशन कर लेते हैं। ब्लैक में, ब्लैक में आ जाएगा चिड़ी और हुकुम, और यहां आ जाएगा पान और ईंट, पान और ईंट। अब हमसे क्या बोल रहा है, ईंट के पत्ते चिड़ी के पत्ते, सॉरी, यदि पान के पत्ते चिड़ी के, चिड़ी का अगर x है तो पान के क्या है, डबल है, ये कितना हो जाएगा 2x। ये x होगा तो वो 2x हो जाएगा। अब हमसे क्या बोल रहा है, आगे बोल रहा है और ईंट के पत्ते चिड़ी के पत्ते का 3 गुना है। चिड़ी का अगर x है तो ईंट का क्या होगा, 3x। अब क्या बोल रहा है, तो सेट में हुक्म के पत्तों की संख्या ज्ञात करें। अब सेट में हुक्म के पत्ते बताने हैं। अब हुक्म के नहीं पता तो आप क्या मान लो, y, और सभी जोड़कर कितने हो जाएंगे, ये 19 हो जाएंगे। आप जोड़ो 2x plus three x, five x plus x, six x, six x plus y, दूसरे कलर से ले लेते हैं ये, सिक्स एक्स प्लस वाई बराबर कितना, 19, या सिक्स एक्स बराबर नाइनटीन माइनस वाई। अब जानना क्या चाहता है, हुक्म के पत्तों की संख्या ज्ञात करनी है, मतलब y का पता करना है। अब कहां से करोगे आप, तो यहां आकर अटक जाओगे। अब देखना बहुत ही सिंपल बात है, ये सिक्स एक्स यहां लिखा है तो 6 से जो भी 19 में से कुछ घटाएं 6 से भाग चला जाए।
सॉल्व होगा ये क्वेश्चन, सॉल्व करने के लिए दिया है। तो 19 में से ऐसी संख्या घटा दें कि 6 से भाग चला जाए। 6 से भाग किस में जाता है? 6 में जाता है, 12 में जाता है, 18 में जाता है। मतलब 19 में से कुछ भी घटा दें, घटा के बचेगा कितना? या तो 18 बचेगा या 12 बचेगा या 6। ये अपने पास ऑप्शन है। अगर हम y को 6 माने तो 19 में से 6 घटाओगे 13 बचेगा, क्वेश्चन गलत हो जाएगा। ये ऑप्शन सरासर गलत है, ये ऑप्शन गलत है, ये हटा दिया। 7 रखोगे, 19 में से 7 गए 12, और 6 से 12 में भाग लगाओगे x आ जाएगा 2। संभव है कि यहां 2 पत्ते हों, यहां 7 हों, 2 और 7 9 बता रहा है यहां पर, यहां 2 तो यहां 6 और 4 10 हो जाएगा। ठीक है, अभी तसल्ली रखते हैं। 5 सोचते हैं, 19 में से 5 जाएगा 14 बचेगा, 6 से भाग नहीं जाएगा, बिल्कुल गलत। 4 सोचते हैं, 19 में से 4 जाएगा 15 बचेगा, ये बिल्कुल गलत। आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। दूसरा, इसे सीधे सॉल्व करने का कोई भी तरीका नहीं होगा, यही तरीका बनेगा इसे सॉल्व करने का। अब चलते हैं, Card सम-, हमने समझ लिए, पूरे 52 पत्ते हमने समझ लिए। 52 पत्ते समझने के बाद सभी जगह पर कितने? 13 13 13 पत्ते, लाल 26 काले 26। लाल को भी दो पार्ट में बांटता है, पान और ईंट, और काले को भी दो पार्ट में बांटता है, हुकुम और चिड़ी। क्लियर है? हाँ, बिल्कुल समझ में भी आ रहा होगा। सर ने बहुत खेले हैं Card, पता है सर को। हाँ हमने खेले हैं, हम इंजीनियर हैं, बहुत खेले हैं हमने, सही वाले इंजीनियर हैं। और अब देखो यहां जो दिख रहे हैं इन सभी में आपको क्या दिख रहा है? फेस दिख रहा है, फेस दिख रहा है। फेस दिखने की वजह से इन्हें कहा जाता है फेस Card, इन्हें कहा जाता है फेस Card. अब नंबर ऑफ फेस Card कितना है? फेस Card हैं ये 4 4 4, कितने टोटल फेस Card? 12 face Card. और इन 12 फेस Card में देखा जाएगा रेड कितने, रेड कितने हो जाएंगे? 3 और 3 6, और ब्लैक कितने? 6। रेड को भी आप बांटोगे किसमें? ईंट और पान, ईंट 3 और पान 3, इसे बांटोगे हुकुम और चिड़ी, हुकुम 3 और चिड़ी 3, ये भी हो जाएगा। क्लियर है ये बात? क्वेश्चंस पूछे गए हैं इसलिए हमें ध्यान रखना ही पड़ेगा, कोई इसका ऑप्शन नहीं है, आप समझ के रखें। इन्हें कहा जाएगा फेस Card. फेस Card कितना टोटल? 12 फेस Card होते हैं, 12 फेस Card होते हैं। फिर उसके बाद और समझने वाली बात क्या, और समझने वाली बात है ऑनर Card. ऑनर Card सम्मानित पत्ते। ऑनर Card कितने होते हैं? इक्का गुलाम बेगम बादशाह। ऑनर कार्ड कितने? चार। ये हमने एक ही कलर के अभी दिखाए हैं, टोटल एक ही टाइप के दिखाए हैं। टोटल टाइप कितने? चार। तो चार चौक सोलह। तो ऑनर कार्ड अगर देखने जाएंगे टोटल कितने हो जाएंगे? सोलह। ये भी दो पार्ट में बटे होंगे, रेड और ब्लैक। रेड कितने? आठ। ये भी वापस दो कार्ड में, दो पार्ट में बटे होंगे, पान और ईंट। पान कितने हो जाएंगे? आठ पान हो जाएंगे, आठ सॉरी चार, ये चार चार दिख रहे हैं, चार पान और चार ईंट। यहां ब्लैक को भी दो पार्ट में बांटेंगे, चिड़ी और हुकुम। चार हुकुम जो सामने दिख रहे हैं, ये हुकुम काला पान और चार चिड़ी, ये रहेंगे टोटल सोलह। इन्हें कहा जाता है ऑनर कार्ड। अब हम कार्ड्स की इंफॉर्मेशन ले चुके हैं। अब थोड़ा सा बेसिक, बेसिक क्या काम आएगा, बेसिक आप समझें, इसमें बेसिक काम आएगा आपको। बेसिक समझ लेते हैं थोड़ा सा। कार्ड्स अगर निकालना है तो हमारी कहानी क्या होगी, बेसिक में हम देखें, कार्ड्स अगर हमें निकालने हैं, जैसे बावन में से दो कार्ड निकालने हैं, वापस बिना बिना वापस रखे, यहां लिखते हैं हम बिना वापस रखे, बिना वापस रखे, और दूसरी तरफ वापस रख कर। इस तरह से देखें हम, बिना वापस रखे अगर निकालना होगा तो बार बार पत्ते कितने हो जाएंगे, बावन पत्ते हो जाएंगे। बड़ा इजी काम हमारे लिए होगा, हमें कुछ भी नहीं करना पड़ेगा। तो अगर हमसे बोला जाता है, एग्जाम्पल के तौर पे हमने पहली कंडीशन ले लिया, वो हमसे बोलता है कि बिना वापस रखे पत्ता निकाला, दो पत्ते निकाले और दोनों में से बोल रहा है पहला बादशाह और दूसरा इक्का, दूसरा हो इक्का। पहला बादशाह, बादशाह कितने? चार, कितने में से? बावन में से। दूसरा क्या बोल रहा है? इक्का हो, इक्का कितने? चार, वापस कितने हो गए ये? बावन। अगर यहां पर इसी क्वेश्चन को, सेम क्वेश्चन को यहां पर ले, सेम क्वेश्चन को यहां पर लेगा तो क्या हो जाएगा ये फोर बाय 52 और 51, ये हो जाएगा 4। अब इसको लिखेंगे कैसे ये समझना थोड़ा सा। यहाँ इक्का कितना, पहला बादशाह, बादशाह कितने टोटल चार, चार बादशाह, इसे लिखा जाएगा फोर सी वन, यहाँ पर भी और इस तरफ भी। फिर उसके बाद इक्का कितना, और के लिए क्या लिखा जाएगा इंटू, हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, और यदि हिंदी में लिखा है उसके लिए यूज किया जाएगा इंटू। और क्या है, चार इक्का, और यहां लेना है बावन में से दो पत्ते। ये सी देखकर डरना नहीं है, बहुत सिंपल कैलकुलेशन है इस सी की। सी की कैलकुलेशन कैसे करोगे आप, यहाँ 52 सी टू लिखा है, 52 सी टू का मतलब क्या होगा, 52 को घटाना है दो बार, 52 सी टू, 52 को घटाओगे एक बार 52 और अगली बार 51, ये 2 इंटू वन, बावन इक्यावन और नीचे दो एक। यही कहानी किसकी करनी है, फोर सी वन, ऊपर चार और नीचे एक। अगर टू होता, फोर सी टू होता तो फोर सी टू कैसे सॉल्व करते, four into three upon two into one. अगर ये फोर सी थ्री होता तो four into three into two और नीचे three into two into one. उम्मीद है क्लियर होगा। आप इसे साइड में कॉपी में लिखना, इतनी बार यूज होगा आपको ये आ जाएगा, आराम से समझ आ जाएगा। ये इसका सॉल्व करने का तरीका रहेगा। बावन में से दो पत्ते निकाले, इसे यहां लिखना पड़ेगा हमें upon two into one, four C one और इंटू फोर सी वन यहां होगा fifty two C two, fifty two into fifty one upon two into one. ये इसे लिखने का तरीका हो जाएगा। अब हम देखें, बस सिर्फ हमें सी का समझना है, सी किस तरह से लिखना है। अगर फोर सी थ्री हमसे पूछ लेता है तो four C three, four into three into two और नीचे three into two into one. ऊपर वाले को कितने घटते क्रम में तीन बार लिखना है, चार तीन दो, और नीचे तीन से जहां जितना भी लिखा है वहां से घटते हुए एक तक जाना है, तीन दो एक। इस तरह से हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। यदि हमसे ज्यादा पत्ते निकलवाता है तो एक में तो हमें सीधे सीधे सॉल्व करना आ जाएगा। अब हम चलें कुछ एग्जाम्पल्स देखें, एग्जाम्पल समझते हैं, फिर हम क्वेश्चंस पर चलते हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पर। एग्जाम्पल पहला क्या है, ये हमसे बोल रहा है एक Card निकाला। एक अगर Card निकालते हैं तो यहाँ पर चार एग्जाम्पल यहाँ लिए हैं, पांच एग्जाम्पल अगले पेज पर लिए, आपको आराम से क्लियर हो जाएगा। तो पहला सॉल्यूशन क्या बनेगा, ताश का पत्ता काला रंग का हो, काले टोटल पत्ते कितने, बावन को बांटा है, लाल और काले में 26 और 26 में, यहां हो जाएगा P A twenty six by fifty two. Total पत्ते कितने बावन, बावन में से काले कितने 26, ये आ जाएगा वन बाय टू।
चलें अगले क्वेश्चन की तरफ, अगले एग्जाम्पल की तरफ। अगला एग्जाम्पल हमसे क्या बोल रहा है, दूसरा क्वेश्चन हमसे बोल रहा है हुकुम का पत्ता हो, फिर किसमें बांटे इनको, पहले कलर में बांटा लाल और काला, फिर काले को बांटा हुकुम और चिड़ी में, तेरह और तेरह, तो हुकुम कितने होंगे, तेरह हुकुम होंगे। P A is equal to thirteen कितने में से, बावन में से, ये आ जाएगा वन बाय फोर। अब हम चलें अगला एग्जाम्पल हम लें। अगला एग्जाम्पल हमसे बोलता है तीसरा, अगला एग्जाम्पल बोल रहा है लाल रंग का ऑनर Card, लाल रंग का सम्मानित पत्ता, सम्मानित पत्ते कितने हैं, चार, बे, गुलाम, बेगम, बादशाह और इक्का, चार। अब टोटल कितने थे, वापस पीछे जाके देखोगे टोटल कितने थे, सोलह। सोलह में से आठ काले आठ लाल। तो यहां क्या बोल रहा है, हुकुम का पत्ता, सॉरी तीसरा, लाल रंग का सम्मानित पत्ता, लाल रंग के सम्मानित पत्ते कितने, आठ, तो पी ए हो जाएगा एट बाय फिफ्टी टू, आठ बटा बावन, चार से काटोगे ऊपर कटे आठ कटेगा दो बार, बावन कटेगा तेरह बार। और ये कैलकुलेशन इतनी बार हो जाएगी कि आप लोगों को याद हो जाएगा, ज़्यादा टेंशन नहीं लेना, बस लिखना, सॉल्व करते जाना करते जाना, ये अपने आप याद हो जाएगा जब तक आखिरी क्वेश्चन आप करोगे। तीसरा, चौथा क्वेश्चन, चौथा क्वेश्चन हमसे बोल रहा है, चार लिए यहां पर, चिड़ी का फेस Card हो, फेस Card कितने होते हैं, तीन, और तीन में फे, आ, तीन पत्ते होते हैं, हर एक के तीन पत्ते होते हैं फेस Card में। देखो वापस आपको बताया जाए, फेस Card हर एक के कितने पत्ते रहते हैं फेस Card में, तीन पत्ते, गुलाम और बेगम और बादशाह। तो यहां किसके पूछ रहा है वो हमसे, वो पूछ रहा है चिड़ी के, वो बोल रहा है हमसे किसका, चिड़ी का फेस Card हो। तो चिड़ी के फेस Card कितने होंगे, तीन, तो पी ए हो जाएगा हमारा थ्री आउट ऑफ फिफ्टी टू। तीन से आप इसे भाग लगाओगे, एक बटा सॉरी तीन से भाग इसमें नहीं जाएगा क्योंकि ये बावन है, पांच और दो सात, सात तीन से नहीं कटता तो बावन भी तीन से नहीं कटेगा। ये हो जाएगा three by fifty two answer हमारा। चिड़ी के फेस Card कितने, तीन, चिड़ी का गुलाम, चिड़ी का बेगम, चिड़ी का बादशाह, ये तीन फेस Card चिड़ी में रहेंगे। अब आगे चलें हम, पांचवा क्वेश्चन क्या लिया हमारे लिए? पांचवा क्वेश्चन लिया है सात से छोटी संख्या वाला Card. अब संख्या वाला Card लिया है, संख्या कितनी? दो से लेकर दस तक नौ संख्याएं हैं। दस नहीं लेना है हमें, फिर आठ भी नहीं लेना, नौ नहीं लेना है, आठ नहीं लेना है, सात नहीं लेना है। कुल कितनी संख्याएं नहीं लेना है? चार नहीं लेना है। तो बची कितनी? छह। दो तीन चार पांच छह, सॉरी पांच संख्याएं। नौ में से चार नहीं लेना है तो पांच बची। पांच कौन कौन सी बची? पांच बची आपके लिए दो तीन चार पांच छह, दूरी तिरी चौवा पंजा छक्का। ये आपको लेना है हमारे क्वेश्चन के हिसाब से। सात से छोटी संख्या वाला Card हो। अब सात से छोटी संख्या वाला, ये तो एक रहेंगे पान में रहेंगे पांच, पांच रहेंगे आपके ईंट में, और पांच रहेंगे हुकुम में, पांच रहेंगे चिड़ी में, चारों टाइप में रहेंगे पांच पांच पत्ते। तो पांच पत्ते रहेंगे चारों टाइप में। ओवरऑल कितना? फिफ्टी टू। चार से इसको काटोगे ये तेरह बार कटता है, तेरह चौक बावन, ये हो जाएगा फाइव बाय थर्टीन आंसर। अगला क्या बोल रहा है हमसे? अब बोल रहा है ए आ, तीन का गुणज वाला ताश हो। तीन का गुणज क्या होता है? तीन छह और नौ, तीन छह और नौ। तो तीन छह और नौ, तीन छह और नौ कितने पत्ते? तीन पत्ते। लेकिन ये हर एक टाइप में होंगे तीन पत्ते, तो probability क्या बनेगा छठवें वाले का? पी ए बनेगा तिरी छक्की और नहली। ये तीन पत्ते हैं, लेकिन कितने टाइप में? चार टाइप में, और कितने में से? बावन में से। तीन पान की, तीन ईंट की, तीन चिड़ी की, तीन हुकुम की, टोटल कितनी? बारह। इसी को लिख दिया तीन गुणा चार, तीन से आप चार से काटोगे इसको तेरह बार, आंसर आ जाएगा थ्री बाय थर्टीन। अगला क्वेश्चन सातवां। सातवां क्या बोल रहा है हमसे? सातवां बोल रहा है बादशाह या बेगम हो। बादशाह आ जाए तो भी चलेगा, बेगम आ जाए तो भी। बादशाह कितने? चार, और बेगम कितनी? चार। तो वो क्या चाहता है, कितने पत्ते हैं इसके पास? या का मतलब क्या होता है? प्लस अपॉन फिफ्टी टू, आठ बटा बावन, चार से काटोगे दोनों को, ये कटेगा दो बार और ये कटेगा तेरह, टू बाय थर्टीन। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट, आठवें पे चलें हम।
आठवें पर चलते हैं। आठवां क्वेश्चन क्या बोल रहा है हमसे, ईंट का अंकों वाला पत्ता। अब ईंट का अंकों वाला, अंकों वाले टोटल पत्ते कितने आते हैं, नौ आते हैं। हर एक में नौ नौ रहते हैं, तो ईंट में भी कितने होंगे, नौ। तो इसकी probability लिखने में आएगी A nine by fifty two. जब बावन तीन से नहीं कटता तो नौ से तो कटेगा ही, क्या आंसर सीधे हो जाएगा। और लास्ट क्वेश्चन हमारे इन एग्जाम्पल्स में नौवां क्वेश्चन, वो बोल रहा है काला रंग का गुलाम। गुलाम जैक चार होते हैं हमारे पास, दो लाल और दो काले। तो वो पूछ रहा है काले रंग का, तो काले रंग के कितने गुलाम हमारे पास, काले रंग के दो गुलाम हमारे पास। टोटल पत्ते कितने, बावन। ये टोटल की कंडीशन, आंसर बनेगा एक बटा छब्बीस। ये आंसर हो जाएगा हमारा वन बाय ट्वेंटी सिक्स। अब चले हम, अगर दो पत्ते वो निकालता है, दो पत्ते के पांच एग्जाम्पल लिए हैं, पांच एग्जाम्पल में हम देखते हैं। पहला एग्जाम्पल निकालने का तरीका क्या होगा, सी टू वाला निकालने का तरीका सी टू से रहेगा। पहला क्वेश्चन वो क्या बोल रहा है, दोनों इक्का हो। सॉल्व आपको करना है, यहाँ कंडीशंस लिखी जाएंगी, सॉल्व आपको करना है। ये एग्जाम का क्वेश्चन नहीं है, हम सॉल्व करना सिखा रहे हैं, कैलकुलेशन आप करोगे इसकी। दोनों इक्का हो, इक्का कितने होते हैं आपके पास टोटल चार, चार में से कितने लेना है, दो। तो लिखा क्या जाएगा, पी ए घटना के घटित होने की संभावना फोर सी टू, और नीचे टोटल कितना, बावन में से दो पत्ते निकालने हैं, फिफ्टी टू सी टू। फिर उसके बाद अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, केवल एक बेगम हो, बाकी कोई भी पत्ता चल जाएगा। तो हम यहां बोलेंगे कैसे, एक बेगम और एक अन्य, एक बेगम और एक अन्य, दो पत्ते बताना है तो और के साथ में बताना पड़ेगा, जो कंजंक्शन यूज करोगे वो एंड होगा, one queen and other and other one, तो एंड यूज किया है तो पी ए probability आप कैसे लिखोगे, probability आप लिखोगे P A is equal to, नीचे वाला तो आपको बहुत अच्छे से कंफर्म होगा फिफ्टी टू सी टू, ये लिखा फिफ्टी टू सी टू, और ऊपर क्या लिखेंगे, चार में से एक, चार में से एक क्या, बेगम, बेगम निकाल ली। अब बेगम निकालने के बाद बचे कितने पत्ते, टोटल बचे अड़तालीस, अड़तालीस पत्ते, अड़तालीस में से कोई भी हो, और लिखा है इसलिए इंटू फोर्टी एट सी वन, ये बनेगा हमारा सॉल्यूशन इसका।
सॉल्व कर सकते हैं इसको, आप सॉल्व करेंगे इसे। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला हमें क्या समझना है, अगला समझना है हमें अब क्या निकालने को बोल रहा है वो। थर्ड क्वेश्चन, कोई सम्मानित पत्ता, अच्छा नो ऑनर Card, कोई सम्मानित पत्ता ना हो, कोई भी ऑनर Card नहीं हो। अब ऑनर Card होते कितने हैं? ऑनर Card होते हैं चार, एक टाइप में चार होते हैं, जैक, क्वीन, किंग और इक्का, चार एक टाइप में। टोटल टाइप कितने? चार, चार चौक सोलह, टोटल सोलह पत्ते ऑनर Card होते हैं, बाकी बाद बचे हुए पत्ते नॉर्मल Card में आ जाएंगे। तो नॉर्मल Card का वो पूछ रहा है कोई सम्मानित पत्ता ना हो, तो बचे कितने? थर्टी सिक्स, बचे थर्टी सिक्स। तो यहां लिखेंगे हम पी ए, छत्तीस में से कितना निकालना है हमें, छत्तीस में से निकालना है दो और नीचे फिफ्टी टू सी टू, ये बनेगा इसे लिखने का तरीका। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं, चौथा। चौथा टाइप क्या बोल रहा है हमसे, कोई अंकों वाला पत्ता ना हो। अंकों वाले पत्ते होते कितने हैं? अब देखो अंकों वाले पत्ते कितने होते हैं, टोटल एक टाइप में नौ पत्ते होते हैं। हम काफी देर से डिस्कस कर रहे हैं, एक टाइप में नौ पत्ते। अगर ये नौ हटा दें या नौ से ही देखें तो चार टाइप में कितने, नौ चौक छत्तीस, बावन में से छत्तीस पत्ते ये नॉर्मल वाले रहते हैं। कोई नॉर्मल वाले रहते हैं मतलब कोई अंकों वाला पत्ता नहीं चाहिए इनको, मतलब छत्तीस में से नहीं चाहिए। तो बचे कितने, बावन में से छत्तीस हटा दोगे तो सोलह, जिन्हें सम्मानित पत्ता कहा जाता है। P A is equal to क्या होगा, sixteen C two upon fifty two C two. अब आते हैं लास्ट क्वेश्चन, इसमें से लास्ट क्वेश्चन हम लें। लास्ट क्वेश्चन हमसे बोल रहा है एक बादशाह और एक बेगम। देखो फिर से क्या बोला, और। और का मतलब क्या होगा, एंड कंजक्शन का मतलब क्या होगा, इनटू या गुणा। तो यहां लिखेंगे हम फिफ्थ वाले को, probability इसका क्या होगा, four C one into four C one upon fifty two C two. ये आप सॉल्व करना आपको सिखाया, इसे सॉल्व कर लेंगे। ये हमारा पैटर्न बनेगा सॉल्व करने का तरीका। अब हम चलते हैं लास्ट, इसमें चार ही क्वेश्चन लिए हैं तीन पत्ते निकालने का, और vyapam में भी क्वेश्चन पूछा गया है, तीन पत्ते निकालने तक के क्वेश्चंस पूछे गए हैं। यहाँ हम देखें तीन Card निकालने हैं, तीनों इक्का हो। अब आप सीख गए हो तीनों इक्का होगा तो क्या होगा, चार इक्के टोटल चार में से निकालना है, तीन इक्के और बावन में से निकालना है तीन पत्ते।
सी सॉल्व कैसे करोगे? 52 C three, fifty two C three अगर आपको सॉल्व करना है तो 52 सी थ्री सॉल्व करने के लिए 52 इंटू फिफ्टी वन इंटू फिफ्टी, पचास को बावन को घटते क्रम में लिखना है कितने बार? तीन बार, और यहाँ थ्री टू वन, इसे सॉल्व करोगे आप, तीन से कटेगा ये, सॉरी ये नहीं कटेगा, ये कटेगा, सत्रह बार कटेगा और दो से ये कटेगा छब्बीस बार। इसे सॉल्व कर लोगे, जो भी आंसर बनेगा वो 52 सी थ्री का आंसर आ जाएगा सॉल्व करके, ग्यारह हजार कुछ भी आएगा, उस तरह से वो आंसर आ जाएगा। तो ये होगा आपका पहला क्वेश्चन। अब दूसरे क्वेश्चन की तरफ चलें। दूसरा क्वेश्चन क्या बोल रहा है? कोई बेगम ना हो। कोई बेगम ना हो मतलब बाकी बचे पत्तों में से हो। बाकी कितने पत्ते बचे बेगम को छोड़कर? अड़तालीस पत्ते बचे। अड़तालीस में से कितने निकालना है? तीन। तो तरीका क्या हो जाएगा लिखने का? 48 सी थ्री और नीचे 52 सी थ्री। कैलकुलेशन इसमें बड़ी हो जाती है कभी-कभी, तो चलेगा, चूंकि एग्जाम में ही पूछा है, आप कुछ नहीं कर सकते उसमें। अगला क्वेश्चन, अब क्या बोल रहा है? एक बादशाह, एक बेगम और एक गुलाम। बादशाह कितने होते हैं टोटल? और लगा है साथ में, ध्यान रखना, और का मतलब इनटू। एक बादशाह, एक बेगम और एक गुलाम, चार बादशाह, चार बेगम, चार गुलाम और नीचे वही 52 सी थ्री। अब तो लग रहा है धड़ाधड़ समझ में आ रहा होगा, बहुत अच्छे से समझ आ रहा होगा, इजीली लिख सकते हो। लास्ट वाला क्या बोल रहा है हमसे? एक इक्का और दो गुलाम, और का मतलब इनटू, एक इक्का तो पी ए सीधे हम लिखने जाएंगे, इक्का कितना? फोर सी वन, और गुलाम दो गुलाम फोर सी टू, चार गुलाम टोटल, चार में से दो निकालना है, यहाँ हो जाएगा फिफ्टी टू सी थ्री। ये हमारा सॉल्यूशन बनेगा। तो ये थे एग्जाम्पल, एक पत्ता निकाले, दो पत्ता निकाले, तीन पत्ता निकाले, और हमने वापस रखने वाला भी सीख लिया है। यदि वापस रखेगा तो वापस क्या हो जाएगा? इंटू फिफ्टी टू हो जाएगा। यहाँ कार्ड्स में वापस रखने की कंडीशन बहुत कम बनती है, इसलिए ये कंडीशन हमने डिस्कस की। अब देखते हैं हम जल्दी जल्दी जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं जो पूछे गए हैं वो हम डिस्कस करते हैं तेजी से। हाँ, स्टार्ट करें हम पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है? अच्छी तरह से फेंटे बावन ताश के पत्तों के समूह में से यादृच्छिकता एक पत्ता निकाला जाता है, निकाला गया पत्ता काला बादशाह नहीं है।
P A. काले बादशाह कितने होते हैं? टोटल चार बादशाह, चार में से दो लाल और दो काले। तो दो के बारे में बोल रहा है, दो नहीं है, तो बचे कितने? बावन में से कितने बचे पत्ते? पचास। तो टोटल कंडीशन बावन, लेकिन हमारे लिए कितनी कंडीशन है फेवरेबल? पचास, क्योंकि दो काले बादशाह क्या बोल रहा है? नहीं है। दो हटा दिए हमने तो बचे कितने? पचास, और ये हो जाएगा पच्चीस बटा छब्बीस, twenty five by twenty six, पच्चीस बटा छब्बीस, option number B answer. Previous year जो क्वेश्चन है ना वो आपके सामने आते ही ढेर होगा, इतने अच्छे एग्जाम्पल और बेसिक्स हमने सीख लिए हैं। अब देखना आप आगे भी क्वेश्चंस देखना, देखते ही ढेर सीधे पिघल जाएंगे ये क्वेश्चंस। बावन ताश के पत्तों में से एक पैक से तीन पत्तों को लगातार निकाला गया। ये कब पूछा गया क्वेश्चन? दो हज़ार सत्रह में तीन पत्ते का क्वेश्चन। तो आपको डरना नहीं है, तीन पत्तों को लगातार निकाला गया। क्या प्रायिकता है कि पहला पत्ता इक्का, दूसरा बादशाह और तीसरा गुलाब नहीं गुलाम होगा, ये गुलाम होगा, गुलाम है, ठीक है। अभी तो सीखा है आपने, तीन पत्ते निकालने हैं तो probability क्या लिखोगे आप? ये कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, तो करके बता देंगे। फिफ्टी टू सी थ्री और ऊपर चार में से एक, मतलब एक इक्का, चार में से इक्का निकाल लिया, फिर बादशाह निकालने, चार में से बादशाह निकाल लिया, और फिर गुलाम निकाल लिया, चार में से एक गुलाम निकाल लिया। ऊपर की तो कहानी सॉर्टेड है, फोर सी वन, नीचे एक लिखेंगे भी क्या लिखेंगे, फोर सी वन घटते क्रम में एक बार और नीचे एक लिखने का कोई मतलब नहीं है, तो चार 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 लिख दिया। यहाँ फिफ्टी टू, फिफ्टी वन और फिफ्टी, और नीचे कितना तीन दो एक, तीन से काटोगे इसे इक्यावन को सत्रह बार कटेगा, और दो से काटोगे इसको ये छब्बीस बार कटेगा। और क्या है काटने के लिए, यहाँ दो से काटोगे ये दो बार, ये पच्चीस बार, और ये दो से काटोगे कितना तेरह बार। और इसे सॉल्व करोगे, कैलकुलेशन करोगे, कैलकुलेशन कितना आ जाएगा, कैलकुलेशन आ जाएगा sixteen by five five two five, ये आ जाएगा sixteen by five five two five, sixteen by five five two five, option number C. ये एक बुक में आ, मार्केट में जो सबसे ज़्यादा बुक चलती है, नाम नहीं लिया जाएगा यहाँ पर, उस बुक में गलती से answer eight upon one six five seven five दे दिया गया है, तो आप लोग थोड़ा सा संभल कर रहें। इसका आंसर बनेगा sixteen by five five two five. May be vyapam ने भी आंसर दे दिया हो तो कोई नई बात नहीं है कि vyapam से आंसर गलत हो जाते हैं, वहाँ पर भी ह्यूमन बींग्स बैठते हैं। मे बी क्लरिकल एरर हो, क्लरिकल एरर ही पॉसिबल होती है, जो लोग आंसर टिक करते हैं उनसे गलती हो जाती है, तो आप इसका आंसर sixteen by five five two five लगाएं। एवं ये भी हो सकता है कि जो बुक पब्लिश करते हैं उनके यहाँ क्लरिकल एरर हो गई है, तो कंसिडरेबल है वो, लेकिन आप लोग ध्यान रखना बस। अब चले हम आगे, बावन पत्तों के समूह के से एक राजा प्राप्त होने की प्रायिकता, राजा कितने, किंग कितने होते हैं, चार होते हैं, ये हो जाएगा फोर बाय फिफ्टी टू, आपका आंसर बनेगा वन बाय थर्टीन। कोई टाइम नहीं लगेगा, देखते ही ढेर क्वेश्चन, ऑप्शन नंबर डी। अगले क्वेश्चन की तरफ हम चलें। बावन ताश के पत्तों में से दो पत्ते निकाले जाते हैं, इसकी प्र, क्या प्रायिकता है कि दोनों क्या हैं, बादशाह हैं। बादशाह हैं फोर सी टू और नीचे फिफ्टी टू सी टू, इसकी भी कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, फोर इंटू थ्री और इसके नीचे टू इंटू वन, और यहाँ पर बावन इक्यावन और नीचे दो और एक, ये बचेगा छब्बीस, ये बचेगा दो छः, तीन से इसको काट दोगे सत्रह बार और दो से इसको काट दोगे कितनी बार, तेरह बार। सत्रह और तेरह का गुणा करोगे दो सौ इक्कीस। ये गुणा हम तेजी से कर रहे हैं जिससे आपको पेन चलाना पड़े, तो ये आ जाएगा सॉल्व करके एक बटा दो सौ इक्कीस, one by two two one, option number D हमारा आंसर हो जाएगा, one upon two two one. Basics आपको समझा दिया, पीछे में भी क्वेश्चन दिख जाए और मिल जाएगा एग्जाम्पल्स में ही। बावन ताश के पत्तों वाले एक पैक से एक लाल पत्ता, टोटल कितने, बावन, दो टाइप में बांटे, लाल और काले, छब्बीस और छब्बीस। तो यहाँ क्या होगी प्रायिकता हमारी, छब्बीस बोल रहा है कितने में से, बावन में से। शायद यही सबसे पहला, ऐसे ही सबसे पहला एग्जाम्पल लिया था, एक बटा दो, ऑप्शन नंबर ए हमारा आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, पच्चीस पत्ते एक से पच्चीस तक संख्या लिखिए, यादृच्छिकता से एक पत्ता निकाला जाता है, निकाले गए पत्ते पर लिखित संख्या तीन का गुणज नहीं है। अब पच्चीस, एक से पच्चीस तक संख्याएं अगर लिखी हैं और एक से पच्चीस तक संख्याएं लिखे होने में वो तीन का गुणज बोल रहा है, आपको सीधे कैसे पता चलेगा तीन के गुणज कितने होते हैं? आप पच्चीस को तीन से भाग लगा के देखेंगे आठ बार जाएगा, मतलब आठ बार वो कौन सा होगा, तीन छः नौ बारह पंद्रह अट्ठारह इक्कीस और चौबीस, ये आठ संख्याएं होंगी। ये हमें क्या करना है, हटाना है टोटल। तो ये कितनी संख्याएं, आठ संख्याएं हैं टोटल। पच्चीस में से आठ घटा दोगे तो बची कितनी, हमारे लिए कितनी बची, सत्रह बची। टोटल कितने में से, पच्चीस में से। यही हमसे पूछ रहा है क्या प्रायिकता है कि तीन का गुणज ना हो, बचेंगी संख्याएं सत्रह, सत्रह बटा पच्चीस, ये हमारा आंसर ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन, अच्छी तरह फेंटे गए बावन ताश के पत्तों से एक पत्ता निकाला गया, क्या प्रायिकता है कि खींचा गया पत्ता काला और बेगम हो। छब्बीस में से बावन में से आधे आधे बांटे, छब्बीस और छब्बीस, छब्बीस में आ, दो लाल और इस छब्बीस में दो काले, दो काले में कौन सा, एक चिड़ी और एक हुकुम। तो एक चिड़ी में होगी बेगम, एक हुकुम में होगी बेगम, तो काला और बेगम कितनी रहेंगी, दो।
कितने में से? बावन में से। दो बटा बावन, एक बटा छब्बीस, वन बाय ट्वेंटी सिक्स। चार टाइप में से दो टाइप लाल और दो टाइप काले, तो इन दोनों टाइप में एक एक में क्या रहेगी? बेगम रहेगी, तो वो दो ऊपर आ जाएगा और टोटल कंडीशन नीचे 52। अच्छी तरह से फेंकी गई, फेंटी गई ताश की, आ, फेंटी गई दो ताश की गड्डी से, दो गड्डियां ले रहा है, ठीक है, पहले से गुलाम और दूसरे से बादशाह। अब देखो ये कंडीशन एक ही ताश की नहीं है, ये दो गड्डियां हैं, दोनों में कंडीशन कितनी बनेगी? टोटल कंडीशन बावन और मतलब इंटू यहां नीचे भी बावन आएगा। तो पहले अपन इसको सजा लेंगे, इसको सजाएंगे हम नीचे, यहां कंडीशन बनेगी 52 और यहां कंडीशन बनेगी 52। अब देखते हैं क्या बोल रहा है हमसे। पहले से गुलाम कितने गुलाम रहते हैं एक गड्डी में? चार, और दूसरे से बादशाह, बादशाह भी कितने? चार। तो इसको काटोगे तेरह, इसको काटोगे तेरह, ऑप्शन इंटू में दे रहा है थर्टीन इंटू थर्टीन और ऊपर बचेगा वन। ऑप्शन नंबर ए, ये हमारा आंसर। ये 2020 का क्वेश्चन है सब इंजीनियर का, वो भी दिसंबर का। चलें आगे। सभी बादशाह, बेगम और इक्के को बावन कार्डों के एक पैकेट से हटा दिया गया। किसको हटा दिया गया? बादशाह, बेगम और इक्का। टोटल कितने? चार, चार और चार, बारह पत्ते हटा दिए। बारह पत्ते हटा दिए तो बचे कितने पत्ते? चालीस पत्ते बचे। बावन में से बारह हटा दिए तो बचे चालीस। अब अपन को चालीस में से काम करना है, ये ध्यान रखना। आप शेष कार्डों को अच्छी तरह से फेंट लिया, ठीक है। फिर इसमें से एक कार्ड खींचा जाता है, निकाला गया कार्ड काले फेस वाला, काले फेस वाला कार्ड होगा। अब फेस कार्ड बचा कितना? फेस कार्ड तीन होते हैं हमारे पास, गुलाम, बेगम और बादशाह, जिसमें से आपने उड़ा क्या दिया? बादशाह उड़ा दिया, बेगम उड़ा दिया, बचा क्या? गुलाम। चार गुलाम बचे, दो काले और दो लाल। आप क्या चाहते हो? निकाला गया कार्ड काले फेस वाला कार्ड हो। काले फेस वाले कितने बचेंगे? दो। कितने में से? चालीस में से। अब तो पत्ते अपने पास चालीस बचे, बावन बचे ही नहीं, तो जो टोटल कंडीशन है वो नीचे लिखी जाएंगी। हमारे लिए कितनी कंडीशन बची? दो, तो बचेगा कितना? एक बटा बीस, वन बाय ट्वेंटी। देखो ऑप्शन नंबर डी, ये हमारा आंसर। ये भी कब पूछा गया? 2021 में फरवरी में, 2021 में पूछा गया फरवरी में।
रीसेंट और लास्ट एग्जाम्स हैं ये जिनमें पूछे गए हैं। 2017 में लेबर इंस्पेक्टर का, यदि बावन ताश के पत्तों में से के एक पैक से सभी बादशाहों को हटा दिया, बादशाह कितने टोटल? चार बादशाह, चार हटा दिए तो पत्ते अपने पास कितने बचे अब? 48। इन पर अपन को काम करना है। एवं यादृच्छिकता से किसी एक पत्ते को निकाला। अब जो भी आंसर ऑप्शन कंडीशन बनेगी, एक पत्ता निकाला है मतलब नीचे कितना बचेगा? 48। अब क्या है, चयनित पत्ता लाल और काला दोनों होगा। अब इतने पत्ते हमने पढ़ा दिए, क्या कोई ऐसा पत्ता बताया जिस जो लाल भी है और काला भी है, दोनों की आधा लाल और आधा वो काला दिखे, ऐसा कोई पत्ता बताया है आपको? नहीं बताया है। होशियार नहीं बनना है, नहीं बताया मतलब नहीं होता है। हमने पॉसिबल जो कार्ड्स हैं जो भी होता है वो बता दिया है आपको, तो ऐसा कोई भी पत्ता नहीं है, मतलब क्या है ऊपर? जीरो। तो आंसर क्या बनेगा इसका? जीरो, ऑप्शन नंबर डी, ये हमारा आंसर होगा। और कोई क्वेश्चन बच रहा है? हाँ, एक क्वेश्चन और बच रहा है। एक बावन ताश के पत्तों के पैक से सभी क्लब मतलब चिड़ी हटा दिए जाते हैं। अब चार तरह के पत्ते, चार तरह के पत्ते में तेरह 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 तेरह, तो चिड़ी हटा दी तेरह पत्ते। अगर बावन में से तेरह हटा दिए तो हमें काम करने के लिए क्या बचे? थर्टी नाइन, उनचालीस, उनतालीस पत्ते बचे। बचे हुए पत्तों में से यादृच्छिकता से एक निकाला जाता है, निकाल लेते हैं, सीधे हम लिखेंगे probability हमारी क्या बनेगी, जो भी बनेगी नीचे क्या आएगा? Thirty nine. अब बोल रहा है प्रायिकता ज्ञात करें कि निकाला गया पत्ता एक फेस Card होगा। फेस Card में भी बादशाह, बेगम और गुलाम जो हमको पहले से पता है, ये गुल्ला लिख दिया है, मतलब कोई अच्छा खेलने वाला होगा, क्योंकि खेलने में गुलाम को गुल्ला बोला जाता है, ठीक है। तो अब ये कितने बचे? एक एक तो चले गए, अब कितने बचे? तीन बादशाह बचे, तीन बेगम बची और तीन गुलाम बचे, क्योंकि आपने क्या हटा दिया? चिड़ी का बादशाह, चिड़ी की बेगम और चिड़ी का गुलाम हटा दिया, ये बचे तीन तीन। यदि ये तीन तीन बचे हैं, ये बचे हैं तीन तीन, तीन तीन और तीन। अब आपको फेवरेबल क्या चाहिए, कितनी कंडीशन बन रही है? फेवरेबल कंडीशन बन रही है आपके लिए तीन त्रिका नौ, ये नौ फेवरेबल कंडीशन बन रही है। तीन और नौ बारह होता है, जो तीन से कटता है, काट देते हैं दोनों को, तीन से काटोगे ऊपर तीन बचेगा और नीचे तेरह, थ्री बाय थर्टीन। देखो है कोई ऑप्शन, ऑप्शन नंबर सी।
ये हमारा आंसर बनेगा। शायद हो गए हैं क्वेश्चंस पूरे, हाँ क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए हैं। तो ये थे कार्ड्स के क्वेश्चन, जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं। देखो क्वेश्चन पूछने में अथा क्वेश्चंस बन सकते हैं और भी नए क्वेश्चन बन सकते हैं, लेकिन पेशेंस से यदि हम सॉल्व करेंगे तो हमने vyapam के लिए या दूसरे जो वनडे एग्जाम्स हैं सभी के लिए पर्याप्त क्वेश्चंस हमने कर लिए हैं, टाइप भी हमने कवर कर लिए हैं। कैट से क्वेश्चन नहीं होंगे, पॉसिबल पॉसिबिलिटी कम रहेगी कैट के क्वेश्चंस की इससे होने की, क्योंकि उसमें और लेवल हाई आता है। बाकी क्वेश्चंस आपसे बनेंगे बहुत मज़े से और बहुत इजी क्वेश्चंस आपको लगेंगे जब vyapam के किसी भी एग्जाम में इसके क्वेश्चंस दिखेंगे या बैंकिंग के किसी भी एग्जाम में इसके क्वेश्चंस दिखेंगे, और आपको बहुत अच्छा फील होगा कि आपने क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी है की है और कंसेप्ट को भी अच्छे से समझा है। आप इसे एक बार और रिपीट करेंगे तो और क्वेश्चंस आपके बहुत अच्छे से तैयार हो जाएंगे। तो इस सेशन में इतना ही, मिलेंगे और बचे हुए टाइप्स के साथ में नेक्स्ट सेशन में। बहुत बहुत धन्यवाद जुड़े रहने के लिए।